अस्सलाम अलेकुम रह्मतुल्लाहिव बरकातु हूँ यह हमारा छोटा सा घर और जंगल जिली में जिसकी तीन बड़ी-बड़ी शाखे थी दो काट दी और एक रहें गई और कल वह एक भी काट दी है क्योंकि बहुत हॉंटेड लग रहा है तो इसलिए दिखने में जैसे कोई अल्हम्दुल्लाह कोई फीलिंग्स नहीं है तो इसलिए उसको भी काट दिया नेक्स्ट वीडियो बनाऊए यह हमारे प्लांट्स है अल्हम्दुल्लाह गर्मी के मौसम म मुश्किल में हैं और गरूत अल्हम्दुल्लाह चल रही है सही लेकिन यह के पानी जरा सा ना दो तो थोड़ा सा कि वी गया पाजाए तो बड़ा मसला होता है वैसे आल्टरनेट डेज में मैं दे रही है पानी लेकिन यह के अवरी नेक्स टे आउ वन डे लीव एक एक दिन छोड़के जाए पानी देना होता है तो अगर जरा सभी टाइम लग जाए देर हो जाए सुबह देना है शाम में दिया तो बिल्कुल डेल हो जाते है लेकिन अलम्दुल्लाह फिर भी चल रहे है और यह वोगन मीलिया माशालला से इसने चका सा शे शेट कर लिया है शेट तो जंगल जले भी नहीं बहुत किया था किन बहुत बड़ी बड़ी शाक है रहे हैं वह पूरे घर पर आ रहे थी फिलाल सिर्फ बुगन मेलिया एक साइट पर है दूसरे साइट पर मैं जो बनाऊंगी तो डालूंगी कुछ मैंने कुछ मनी प्लां से जो घर में रखे हैं इंडॉर ओ यह एलो वेरा मुझे लगा कि यह स्नीक प्लांट यह तो माशाल ला से एज़ इसपे कोई मस्ला नहीं है मनी प्लांट को देखते रहना हुता है जब चाय बनाती हो तो चाय की पति जो रिमीनिंग होती है वो इसमें डाल देती हुँ बाकी सही रहता है अल्ला का शुकर है बाकी सही रहता है बहुत अच्छी हो रही है लेकिन आ नीचे से बिलकुल खाली है इसके साथ एक कांटो वाली बेल है वो है दोनों मिक्स कर दी है ताकि थोड़ा वाल्यू वाइस थोड़ी बेतर हो इसमेंसे भी शाखे इनी मैंसे प्लांट में से निकाली है शाखे वानिक यह हरी मिर्च का पौदा लग किया यह एक केक्टस था तो उसको किया है अलग और यह जो हरी मिर्चे और पपीते के बीज डाल डाल के वो छोटे चोटे प्लांट्स निकल आए तो प्लांट्स यहां पे से यहां में इसको सेल भी करती हूं कभी-कभी तो यह प्लांट्स में बेज दिया या रिमेच है अभी थी खटा ही है लिकिन इसको आलग नहीं किया यह इसमे भी त्रियू की बीजिन डाली थी वह भी लग गई और बस जगा कम है शौक जादा है ये जवाइन है ये भी कभी बगार में बहुत अच्छी लगती है ये जवाइन के पत्ते चोटे चोटे पीस कट करके तो ये अच्छा हो जाता है क्या द двух खाद हो ये जवाईन है ये फяз हो फी है ये प्यों गच्छा करके बड़ सुकों एला है